Hello Everyone, Welcome to ECE Gate 2017, मैं हूँ Sumit अगर आप हमारे वीडियो लेक्चर्स के PDF नोट डाउनलोड करना चाहते हैं तो उसे आप हमारे ब्लॉग एड्रेस से डाउनलोड कर सकते हैं ब्लॉग की लिंक आपको यहाँ दिख रही होगी इसी के साथ आप हमें Facebook पेच पे भी लाइक कर सकते हैं Facebook पेच के अड्रेस यह रहा आपके सामने ब्लॉग और Facebook पेच की लिंक मैंने नीचे description में mention की हुई है आप वहाँ से जाके लिंक को open कर सकते हैं Today we will discuss Root Locus Root Locus बताने से पहले मैं आपको gain margin के लिए कुछ shortcut method बताने वाला हूँ और कुछ और examples देखेंगे उसके वाद हमें start करेंगे Root Locus तो आपने previous lecture अगर अब तक नहीं देखा हुआ है तो उसे आप हमारी channel की playlist में जाके पहले देख ले वहाँ पे मैंने आपको gain margin और face margin के लिए concept बता हुए थे और उसके बाद आप इस वीडियो को देखें और other subject की वीडियो भी आप channel की playlist में जाके देख सकते हैं तो चलिए start करते हैं Suppose हमें open loop transfer function given है gshs equal to k upon s 1 plus st1 1 plus st2 अगर इस form में हमें open loop transfer function given होता है तो हमें gain margin and face crossover frequency निकालने के लिए एक shortcut method होती है हमारे पास उस method के according हम direct पता कर सकते हैं कि हमारे पास gain margin क्या होगा and face crossover frequency क्या होगी यहाँ पे गलत mention है यह gain crossover frequency नहीं यह face crossover frequency होगी हमारी आजकल हमें time नहीं मिल पाता है और आपके exam भी काफी नजदिक है तो जल्दी ली notes बनाने में कुछ गड़वड हो जाती है notes बनाने में तो यहाँ पे आप correct करने में मैं block पे इसे update करूँगा तो यह gain crossover frequency नहीं हमारे पास यह face crossover frequency अगर हमारे पास open loop transfer function इस form में होता है तो face crossover frequency के लिए हमारे पास formula होता है 1 upon under root of T1 into T2 इसी तरह से gain margin निकालने के लिए हमारे पास formula होता है T1 plus T2 divided by K T1 into T2 मैं इसे आपको example के तुरू clear करने की कोशिश करता हूँ यहाँ पे हमारे पास एक example सो है इसमें देख सकते हैं open loop transfer function given है 16 upon S in bracket S plus 4 S plus 4 यहाँ पे आप देखें तो यह कुछ-कुछ इस form में हमारा open loop transfer function given है लेकिन आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि T1 and T2 हमारे पास 4 नहीं है student अक्सर यह गलती करते हैं वो क्या करते हैं जलजबादी में T1 and T2 को 4 रखते हैं and K को यहाँ पे 16 assume करके अपना इस formula में put करेंगे value and gain margin and phase cross-off frequency निकाल लेंगे and आपको option में एक option match भी हो जाएगा आपके answer से तो यहाँ पे यह गलती नहीं करनी है यहाँ पे आप ध्यान से देखिए हमारे पास जो standard open loop transfer function given है वो 1 plus ST1 के form में है तो यहाँ पे हमें क्या करना होगा इससे 1 plus ST1 के form में convert करने के लिए 4 को common निकालना होगा तो यहाँ से हम 4 common निकालेंगे and यहाँ से भी हम 4 common निकालेंगे तो हमारे पास common निकलेगा 16 and 16 and 16 एक दूसरे को cancel out करेंगे and हमें open loop transfer function मिलेगा 1 upon S 1 plus S by 4 and 1 plus S by 4 अब यहाँ से आप देख सकते हैं हमारे पास T1 and T2 की value है 1 by 4 तो जब आप T1 and T2 की value इस formula में put करेंगे तो आपको face crossword frequency यहाँ पे मिलेगी 4 इसी तरह से gain margin निकालने के लिए आप T1 and T2 की value इस formula में put कीजिए तो आपको gain margin निकल आएगा and यहाँ पे आप ध्यान रखिए यह जो gain margin हमारे पास निकल के आ रहा है यह है gain margin in time अगर option में हमें gain margin in db given है तो हम क्या करेंगे gain margin in db निकालने के लिए 20 log gain margin in time लेंगे मैंने आपको previous lecture में भी बताया हुआ था कि कहाँ पे हमें 20 log लेना है and कहाँ पे हमें minus 20 log लेना है इसमें अक्सर confusion होता है और अक्सर गलती होती है तो इसलिए मैंने यहाँ पे note में mention किया हुआ है अगर हमारे पास mod of open loop transfer function given है तो हम यहाँ पे minus 20 log mod of gh लेंगे अगर हमारे पास gain margin in time given है तो यहाँ पे हम gain margin db में निकालने के लिए 20 log of gain margin in time लेंगे तो इसे आप अच्छे से ध्यान रखिए यहाँ पे क्योंकि अक्सर गलती होती है इसलिए से मैं बार-बार repeat कर रहा हूँ एक और example हम देख लेते है यहाँ पे हमें open loop transfer function दिया हुआ है gs hs gs hs at omega equal to 10 radian per second is 1 and angle है हमारे पास minus 180 degree तो यहाँ पे हमें question में given है कि open loop transfer function में omega equal to 10 लेने पे हमें magnitude मिल रहा है 1 and angle मिल रहा है हमें minus 180 degree and हमें find करना है omega 1, omega 2, face margin and gain margin तो जैसा मैंने आपको पहले बताया था gain crossover frequency होती है हमारे पास frequency at which mod of gh equal to 1 तो यहाँ पे आप देख सकते हैं omega equal to 10 radian per second पे हमें mod of gh मिल रहा है 1 तो यहाँ पे हमारे पास omega होगा omega 1 and इसी तरह से मैंने आपको बताया था frequency at which angle become minus 180 degree तो उस frequency को हम बोलते हैं face crossover frequency तो यहाँ पे हमारे पास omega 2 भी 10 होगा तो यहाँ से आप देख सकते हैं omega 1 and omega 2 हमारे पास निकल के आ रहा है 10 अब मैंने आपको बताया हुआ था previous lecture में अगर हमारे पास omega 1 and omega 2 की value same आती है तो इसका मतलब है हमारे पास जो system है वो है marginally stable system तो यहाँ पे face margin and gain margin भी हमारे पास equal निकल के आएंगे and gain margin का formula होता है 1 upon mod of gh in time तो यहाँ पे हमें mod of gh दिया हुआ है 1 तो यहाँ पे हम gain margin में 1 upon mod of gh निकालेंगे तो हमें मिलेगा 1 यह जो gain margin है वो time में निकल के आ रहा है अगर आपको dp में निकालना है इसकी value तो आप क्या करेंगे 20 log of 1 लेंगे तो आपको dp में इसकी value मिल जाएगी that is 0 and gain margin हमारे पास 0 निकल के आ रहा है तो face margin भी हमारे पास 0 निकल के आएगा यहां से भी आप देख सकते हैं हमारे पास angle जो given है minus 180 degree यह angle जो given है हमारे पास यह given है angle at omega equal to omega 1 तो यहां पर हम क्या करेंगे face margin निकालने के लिए 180 plus minus of 180 करेंगे तो हमें face margin मिलेगा 0 degree तो इस तरह से हम question को solve करते हैं आप कुछ और question practice book से solve करने की कोशिस कीजिए आपको यहां से सारे question solve हो जाएंगे लगबग gain margin and face margin से फिर भी आपको अगर कुछ doubt है तो नीचे comment box में comment कीजिए तो चलिए start करते हैं root locus root locus की definition की बात करें हम तो root locus is a plot of characteristic equation when open loop gain is varied from 0 to infinity तो root locus के लिए हम क्या करेंगे हमें एक open loop transfer function given होगा question में and root locus plot करने के लिए open loop transfer function का जो gain होगा हमारे पास k उसे हम vary करेंगे from 0 to infinity and हम जो plot draw करेंगे इस तरह से उसे हम बोलेंगे root locus तो यहाँ पे मैं आपको एक example से समझाने की कोशिस करता हूँ यहाँ पे हमें एक close loop transfer function given है and जब इस transfer function के लिए हम characteristic equation find करेंगे तो हमें characteristic equation मिलेगी s square plus as plus k equal to 0 यहाँ से जब हम root find करेंगे तो root मिल रहे हैं में s1 and s2 जिसकी value होगी minus a by 2 plus minus square root of a by 2 square minus k अब यहाँ से आप देखें root locus को draw करने के लिए हमें k की value 0 से infinity तक vary करनी है तो हम सबसे पहले लेते हैं k equal to 0 जब आप यहाँ पे roots में k equal to 0 put करेंगे तो आपको s1 and s2 की value मिलेगी 0 and minus a तो यहाँ से आप देख सकते हैं मैंने s plane में यह जो हमें poles मिल रहे है उनकी location को locate किया हुआ है हमें 1 pole मिल रहा है 0 में and 1 pole मिल रहा है में minus a में अब यह root locus आगे vary कैसे होगा तो हम k की value को आगे बढ़ाते हैं 0 से यहाँ पे मैं second में k की value ले रहा हूँ 0 to a square by 2 0 to a square by 4 जब आप k की value 0 to a square by 4 लेंगे तो आपको जो यह plot मिलेगा यहाँ पे root की locations मिलेंगी वो आगे vary होंगी कुछ इस तरह से यह वाला जो root है हमारा वो इस direction में vary होगा and यह वाला जो root हमारा वो इस direction में आगे vary होगा and आगे यह एक दूसरे से मिलेंगे एक point पे तो यहाँ पे हम third में k की value लेते हैं a square by 4 जब आप k की value a square by 4 रखेंगे तो यहाँ से आप देखेंगे आपको s1 and s2 की value मिल रही है minus a by 2 तो यह जो roots है हमारे यह एक दूसरे को यहाँ पे touch करेंगे और यह point होगा हमारे पास a by 2 minus a by 2 अब इसके आगे जब हम k की value a square by 4 से आगे बढ़ाएंगे तो हमारे जो roots हैं वो lie करेंगे इस position में कुछ इस तरह से वो आगे बढ़ जाएंगे अब यह draw की से हो रहा है आपको यह ज़्यादा समझने की जरुवत नहीं है बस आपको मैं इतना समझाना चाहता था कि कैसे हम root locust को k की value के according draw करते हैं तो इस तरह से हमें जो भी plot मिलेगा उसे हम बोलेंगे root locust अब root locust को draw करने के लिए हमारे पास कुछ rules होते हैं उस rules को हम discuss कर लेते हैं सबसे पहला rule है हमारे पास root locust start from open loop pole and terminate at open loop 0 मैंने आपको बताया root locust की में क्या करते हैं जब आप open loop transfer function में देखेंगे तो हमें मिलेंगे open loop poles इसी तरह से k equal to infinity जब आप रखेंगे तो हमें मिलेंगे open loop 0 तो यहाँ से हम कह सकते हैं root locust start from open loop pole and terminate at open loop 0 and second rule है हमारे पास number of root locust और branch is p और z whichever is higher कितनी root locust हमारे पास exist होगी यहाँ पे यह हम पता लगाते हैं p और z की value से जो भी higher value होगी उतने root locust हमारे पास यहाँ पे graph में मिलेंगे अगर आपको यह अभी अच्छे से समझ में नहीं आ रहा है तो आगे जब मैं example में बताऊंगा तो वहाँ पी अच्छे से clear हो जाएगा थर्ड rule है हमारे पास number of asymptotes number of asymptotes का formula होता है हमारे पास mod of p minus z यहाँ पे p number of poles है हमारे पास and z हमारे पास number of zeros है तो जब हम p minus z करेंगे और उसका mod लेंगे तो उतने number of asymptotes हमें मिलेंगे अब यह asymptote क्या होते है जब भी root low की हमारा exist करेगा suppose हमें asymptote मिल रहा है इस तरह से तो हमारा जो root low की होगा वो asymptote के along ही आगे बढ़ता है तो हमें root low की मिलेगा कुछ इस तरह से आगे बढ़ता हुआ यह आपको अच्छे से example में अच्छे से समझ में आएगा यहाँ पर बस आप इतना समझ लें कि asymptote क्या होते है तो asymptote ऐसा path होता है जिसके along हमारा root low की जो है वो आगे बढ़ता है यहाँ पर आपको example से समझाने की कोशिज करता हूँ suppose हमारे पास open loop transfer function given है इस तरह से s plus z1, s plus z2 divide by s plus p1, s plus p2 and s plus p3 तो यहाँ पर आप देख सकते हैं number of poles से हमारे पास 3 and number of 0 से हमारे पास 2 तो जब आप p minus z निकालेंगे तो हमें number of asymptote मिलेंगे 1 and fourth rule है हमारे पास angle of asymptote angle of asymptote के लिए हमारे पास यहाँ पर formula लिखा हुआ है very important यहाँ से question पूछे जाते हैं competitive exam में तो यह formula आप अच्छे से आद रखें formula होता है हमारे पास 2q plus 1 into 180 divided by p minus z and यहाँ पर q क्या है हमारे पास q है हमारे पास 0, 1, 2 से लेकर p minus z minus 1 तक तो जो हमारे asymptote निकलेंगे यहाँ पर asymptote minus 1 तक हमारा q vary करता है 0 से start होता है and asymptote minus 1 तक यह इसकी value vary करती है तो इस तरह से हम एंगल निकालते हैं एंगल निकालने के लिए मैं आपको shortcut method भी बताऊंगा आगे पर यह formula important है इस formula पर base भी एक question पूछा गया है gate में तो इसे आप याद रखें अच्छे से next rule है हमारे पास point of intersection of asymptote with real axis तो यह जो हमारे asymptote हमें मिलेंगे यह जिस point को intersect करेंगे उसे हम बूलते है centroid तो centroid का हमारे पास यहाँ पर formula होता है summation of p minus summation of z divided by p minus z very important centroid से हमेशा complete exam में questions पूछे आते है and इसके लिए एक और जो important point है वो यह है कि यह जो centroid होता है हमारे पास it always lies on real axis तो हमारे पास centroid की value हमेशा हमें real मिलेगी centroid simply अगर मैं define करूँ तो जो asymptote होंगे हमारे वो एक दूसरे को जहाँ पर intersect करेंगे उसे हम बोलेंगे centroid आगे example में आपको यह सारे point अच्छे से clear हो जाएंगे sixth rule है हमारे पास existence of root lucky हमारे पास जो root lucky होंगी branches होंगी उनकी existence हमारे पास कहां पर होगी suppose हमारे पास as plane में roots की location है इस तरह से यहाँ पर हमारे पास poles and zeros मिल रहे है हमारे पास इस तरह से अब यहाँ पर हमें जब पता लगाना है कि root lucky हमारा कहां कहां पर exist करेगा और कहां पर exist नहीं करेगा तो उसके लिए हम क्या करते हैं एक virtual line draw करते हैं और उस virtual line के right side में हम देखते हैं कि हमारे पास कितने poles and कितने zeros मिल रहे है and number of poles and zeros हमारे पास odd मिलते है तो इसका मतलब है वहाँ पर हमारा जो root lucky है वो exist करेगा and number of poles and zeros हमारे पास even मिलते है तो इसका मतलब है वहाँ पर हमारे पास root lucky जो है वो exist नहीं करेगा suppose मैंने यहाँ पर एक line draw की यहाँ पर जब हम देखेंगे right side में तो नमबर अफ पोल subscribers and 0 से 0 तो यहाँ पर हमारा root low की है वो exist नहीं करेगा यहाँ पर हम देखते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं number of poles and 0 से हमारे पास 1 तो यहाँ पर हमारा root low की वो exist करेगा and जैसा मैंने आपको बताया root low की हमारा vary होता है from k equal to 0 to k equal to infinity and इसे हम दूसरे words में कह सकते हैं from poles to 0 तो यहाँ पे हमें एक pole मिल रहा है तो हमारा root low की है वो इस तरह से आगे vary होगा and यह 0 पे आके terminate हो जाएगा and यहाँ पे जब हम देखेंगे तो हमें number of poles and zeros मिल रहे है 2 which is even number तो यहाँ पे हमारा root low की जो है वो exist नहीं करेगा इसी तरह से हम इस point पे देखें तो यहाँ पे हमारे पास number of poles and zeros मिल रहे है 3 which is odd number तो यहाँ पे हमारा root low की जो है वो exist करेगा and हमारे पास जो root low की मिलेगा वो मिलेगा इस तरह से यह जो पोल है यह आगे यहां से बढ़ना स्टार्ट होगा and 0 पर आके terminate हो जाएगा तो इस तरह से हम root लोकी को draw करेंगे अब यह सारे rule को समझाने के लिए मैं आपको एक example के through आगे अच्छे से clear कर दूँगा तो चलिए वो example भी हम देख लेते हैं यहां पर हमें एक open loop transfer function given है k s plus 1 s plus 3 divided by s plus 2 s plus 4 and s plus 6 तो यहां पर जो हमारे पास first rule था वो यह था कि root लोकी vary from k equal to 0 to k equal to infinity and k equal to 0 के लिए जब आप roots निकालेंगे तो हमें मिलेंगे poles that is minus 4 minus 6 and minus 2 इसी तरह से for k equal to infinity के लिए जब हम roots निकालेंगे तो हमें roots मिलेंगे zeros of this system जो होंगे हमारे पास minus 1, minus 3 and infinity यहां पर आप याद रखे मैंने आपको बताया कि हमारा जो root लोकी है वो vary होगा from pole to 0 तो हमारा जो यह pole है minus 2 यहां से हमारा root लोकी start होगा and minus 1 पे terminate होगा इसी तरह से minus 4 से start होगा and minus 3 पे terminate होगा यहां पर देखे हैं हमारे पास pole है minus 6 तो यह जब start होगा and यहां पर हमें कोई 0 नहीं मिल रहा है तो यह आगे terminate होगा infinity पे तो इसलिए मैंने यहां पर लिखा हुआ है zeros हैं हमारे पास minus 1, minus 3 and infinity जब हम इनकी location को draw करेंगे S plane में तो हमें location मिलेगी इस तरह से यहां पर आप देख सकते हैं second rule था हमारे पास number of root loki और number of branches तो number of branch के लिए मैं आपको बताया था number of P और Z whichever is higher उतने हमें root loki मिलेंगे तो यहां पर हमें poles के number है 3 and zeros के number है हमारे पास 2 तो यहां पर हमें तीन root loki मिलेंगी तीन branches मिलेंगी तो आप देख सकते हैं यहां पर हमारे पास जो figure है यहां पर हमें तीन branches मिलेंगी root loki की third rule है हमारे पास number of asymptote number of asymptote होता है mod of P minus Z तो यहां पर P है हमारे पास 3 and z है हमारे पास 2 तो यहाँ पे हमें number of asymptote मिलेंगे 1 fourth rule था हमारे पास angle of asymptote and angle of asymptote का formula यहाँ पे लिखा हुआ है यहाँ पे जो q होता है वो vary करता है 0 to p minus z minus 1 यहाँ पे आप देखें p minus z मिल रहा है हमें 1 and p minus z minus 1 जब हम लेंगे तो हमें मिलेगा 0 तो यहाँ पे हमें q की value मिलेगी 0 and इस q की value के लिए जब आप यहाँ पे theta निकालेंगे तो आपको theta मिलेगा 180 degree तो यहाँ पे हमें एक ही asymptote मिलेगा और उसका angle होगा हमारे पास 180 degree मतलब हमें जो asymptote मिलेगा वो इस line के along मिलेगा तो हमारे जो roots होंगे centroid मैंने आपको बताया था intersection of asymptote को हम बोलते है centroid तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे पास number of asymptote है 1 तो यहाँ पे intersection होने के chances नहीं है तो यहाँ पे हमारे पास centroid defined नहीं होगा next lecture में मैं आपको कुछ और example बताऊंगा तो वहाँ पे centroid आपको defined होगा और वहाँ पे हम देख पाएंगे कि centroid कैसे निकालते है फिलाल यहाँ पे centroid defined नहीं होगा उसके बाद next rule था हमारे पास existence of root loki तो जैसा मैंने आपको बताया था existence के लिए हम क्या करते हैं virtual line draw करके number of roots देखते हैं अगर number of roots हमें मिलते हैं odd तो वहाँ पे हमारा root loki है वो exist करेगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा root loki exist करेगा यहाँ पे हमारा root loki exist करेगा और यहाँ पे हमारा root loki exist करेगा और जैसा मैंने आपको बताया है root loki जो हमारा वो pole से start होगा and 0 पे terminate होगा and asymptote मिल रहा हमें 180 degree पे तो इस line के along जो हमारा root लोग की vary होगे तो first जो हमें path मिलेगा first जो हमें branch मिलेगी या first जो हमें root लोग की मिलेगा वो मिलेगा इस तरह से यह जो pole है आगे vary होगे इस तरह से and 0 पे आके terminate हो जाएंगे इसी तरह से आप देखें तो यह जो pole है वो इस तरह से आगे vary होगा and आगे 0 पे आके terminate हो जाएगा and यह जो pole हमारे पास minus 6 पे यह आगे vary होगा हमारे पास इस तरह से and यह terminate होगा infinity point पे तो यह जो हमारा आगे vary करता जाएगा तो इस तरह से आप देख सकते हैं हमें number of root locus की मिल रही है 3 यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास 3 branches मिल रही है root locus की तो इस तरह से हम root locus draw करते हैं अब इस root locus से किस तरह से question पुशे आते हैं gate के exam में इसे हम next lecture में देखेंगे कुछ और rules है हमारे पास उन्हें भी हमागे discuss करेंगे तो फिलाल बस इस lecture में इतना ही अगर आपको यह lecture अच्छा लगा तो इसे like कीजिए अपने दोस्तों को share कीजिए हमारे चैनल को subscribe कीजिए Thank you